गणीश उत्सव के दोरान मुंबई के कई बड़े पंडालों पर करोडों रुपए खर्च होते हैं। पर कर जाया गया है। 36 किलो चांदी और 500 ग्राम सोने का पेंडेंट चड़ाया गया है। इस दोरान जी असवी सेवा मंदल के उपाध्यक्ष रगवेंदर जी भट ने बप्पा की कुला भूषनों के बारे में बात की। इस साल हमारे गणपदी बप्पा को 36 किलो चांदी और 250 गरम का सोने का पेंडेंट आया हुआ है एक अधिक है और यहां पे हम लोग दूसरे दिन बगवान अयोध्या के राम लाला के मंदिर के पुनर निर्मान के लिए विगन नहीं आना चाहिए इसलिए हमारे पूरे समाज के तरफ से हम लोग बड़ा एक गणव हम करने वाले हैं 20 तारिक को सबेरे ऐसे 19 तारिक कल गणपदी पपा के चतुरती के दिन हमारे देशों का इस लोग के साइंटिस्टों का चंद्रयान के सक्सेस पर हमें हमारे गणपदी पपा से हमने प्रार हर साल इस पंडाल का बेमा भी कराया जाता है इस बार जे एस बी सेवा मंडल ने कितने का बेमा करवाया है ये भी सुनिये कुल मिलाकरломचे таким से कुटी 39 native कोटी 45 लाग का इंसुरंस लिया हुआ है उसमें 290 कुरोड हमारे भावी कों के लिए है हमारे यहां पूजारी है यहां जो बवक्तोचनाते नके लिए हमने 279zięk लाग का इंसुरंस है गया नों का जैूल्री का इंसुरंस 49 कोड का यहां भक्त हर साल इस पंडाल में आकर गणपती पपा के दर्शन करते हैं और आशरवाद लेते हैं मैं पूरे घर के लिए स्वास्त सुख सम्रुदी और स्वास्त मांगती हूं और बहुत बच्पन से मैं यह बगवान के दर्शन करने आती हूं फिर बच्चे हुए तो बच्चों के साथ पूरे परिवार के साथ यहां आती हूं और यहां आगे मन ने शान्ती मिलती है और उन होती है इसके लिए हर साल आती है आप जो बोल रहें कि यह जो दागीने लेगिन यह उनकी शोबा है इनसे ही उनका रूप इतना निकरता है कि एक बार आखे बन करके भी उनको देखो तो असा लगता है कि शाक्षाद भगवान बैठ है जिस भी सेवा मंदल काफी टाइम से हम आ रहे इदर और हम इनके जो फॉल और गुरु भगवान जो है मंजेश्वर मेंगलो रणनतेश्वर से हम लोग आ रहे हैं पर तो जीस भी मंदल से कुछ अच्छा हमारा है तो हम आते ही है दर्शन करते और हमारी आध तक जो भी मन में इच्छा रखते हैं हो जाती है एक सबसे अमीर मंदल माना जाता है बडाला में मौजूद यही एक मात्रहसा पंडाल है जहां 24 घंटे अनुष्ठान चलता है हर साल यहां भगवान गणीश की मूर्दी को सोने और चांधी के आभूशनों से सजाया जाता है